नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका एक स्पेशल अंक में। मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड संतोष संतोषी। इस खास कार्यक्रम में आज बताऊंगा मैं बुध का होने वाला राशि परिवर्तन। दिनांक 2 अगस्त से 17 अगस्त तक बुध मिथुन से कर्क में आ जाएंगे। एक बार के लिए मिथुन राशि से कर्क राशि में बुध का यह संचरण हर राशि पर 15 दिन तक, 16 दिन तक असर तो डालेगा ही डालेगा। 2 से 17, पंद्रह, पंद्रह दिन का असर होगा ये। 2 तारीख को दोपहर 3 बजे के लमसम में आ जाएंगे। तो हमें 2 से लेकर के 17 तक बुध को कर्क में रहते हुए इसके फल की परिकल्पना करनी होगी। हमें समझना होगा कि बुध इस राशि में आकर के किस प्रकार के फल आप तक पहुंचाने जा रहा है। यह खास जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे राशिगत तरीके से, जिसे आप चंद्र राशि के अनुसार, मून साइन के अनुसार देख सकते हैं। और इसी के साथ-साथ आप देख सकते हैं, जान सकते हैं कि ये 15 दिन आपके राशि पर क्या बीतने वाली है। चलिए शुरुआत करते हैं, बताते हैं मेष राशि वालों को कि बुध का एक खास राशि परिवर्तन आपके लिए क्या गुल खिलाने वाला है। मेष राशि वालों के लिए यह खास परिवर्तन तृतीय के स्वामी होकर के चतुर्थ में आ गए, छठे के स्वामी होकर के चतुर्थ में आ गए। तो दोनों त्रिक भाव के स्वामी होकर के चतुर्थ में आए हैं। यह कहीं से भी कदापि सकारात्मक नहीं है, ये कहीं से भी सकारात्मक नहीं है। आपके लिए कई प्रकार के मानसिक तनाव की अभिवृद्धि कर देंगे। चोट चपेट, शिक्षा क्षेत्र में प्रॉब्लम, दिक्कतें, परेशानियां, ये 15 दिन आपके लिए बहुत क्रूशल रहेंगे। आपको बहुत सावधान रहने की आवश्यकता होगी। मन में कई बार आत्मक्षति के विचार आएंगे। अगर किसी की कुंडली में चंद्रमा कमजोर होगा तो उसके लिए ये 15 दिन बहुत लोगों के बीच में रहने का है, एकांत से बचने का है। वृषभ राशि, आपके लिए मामला थोड़ा सा फिर भी ठीक रहेगा। आपके थर्ड हाउस में ये खास परिवर्तन बुध का हो रहा है, द्वितीयेश होकर के आपके लिए धनदायक ये परिवर्तन है। परिवार में किसी छोटे बच्चे का आगमन होगा, किसी को जन्म, किसी बच्चे का जन्म आदि संभव है। परिवार में कुछ मांगलिक कार्य भी हो सकते हैं, जैसे शादी ब्याह की बात कहीं फाइनल हो सकती है। मिथुन राशि, अकस्मात धन प्राप्ति की संभावनाएं, शिक्षा क्षेत्र में एकदम से अचानक उन्नति, promotion, out of turn promotion और मित्रों से कुछ धोखा की संभावना बनती है। कर्क राशि, अकस्मात चंचलता बढ़ जाएगी, गलत निर्णयों के कारण कुछ भारी क्षति की संभावना है।
प्यार के मामले में अकस्मात ब्रेकअप या किसी पिछली घटना का कुछ खुल जाना आ सकता है। आप मतलब देखा जाए तो पोल पट्टी खुल जाएगी। खास तौर पे कर्क राशि की लड़कियों के लिए यह समय लव लाइफ को लेकर के बहुत संजीदा और बहुत ट्रांसपेरेंट रहने की आवश्यकता है। वो ये हो ही नहीं सकते, इनके बस का नहीं है ट्रांसपेरेंसी। कर्क वालों की एक बहुत बताएंगे फिर कभी। सिंह राशि, समय अच्छा है, अनुकूल है, लोगों की मदद मिलेगी। आपसे कम उम्र का कोई व्यक्ति आपको कुछ विशेष लाभ दे जाएगा। धन की स्थिति अच्छी रहेगी, बच्चों को लेकर के बहुत मजबूत महसूस करेंगे। कन्या राशि, आपके लिए यह खास परिवर्तन हर प्रकार की सुख सुविधा लाभ देने वाला होगा। खास तौर पर नौकरी में आपका सिक्का चल जाएगा, गर्दन पे लटकती तलवार हट जाएगी, बॉस प्रसन्न रहेंगे, काम आपका विस्तारित होगा। हर क्षेत्र में धन की स्थिति बहुत अच्छी कर रहा है। परिवार में किसी नए मेहमान का आगमन होगा। तुला राशि, तुला राशि के लिए तो यह योग कारक होकर के नवमेश होकर के केंद्र में आ गए, मूल त्रिकोण से केंद्र में आ गए। अचानक से नई नौकरी की संभावनाएं बनती हैं। कुछ बहुत सकारात्मक, कुछ बहुत पॉजिटिव अपने आप आपका होने जा रहा है। आपके लिए औरों का सानिध्य अद्भुत लाभ दे जाएगा। किसी दोस्त की मदद से नई नौकरी आपके पास चल कर आएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए परिवर्तन का बहुत अच्छा समय है, इसका लाभ लिया जा सकता है। कहीं अप्लाई करना हो, कहीं इंटरव्यू देना हो तो आप बिल्कुल गंभीरता से विचार करिएगा। वृश्चिक राशि, आपके लिए अष्टमेश होकर के नवम में आना ये थोड़ा सा गुप्त ज्ञान की गहराई को जागृत कर रहे हैं। भाग्य में कुछ लैकिंग आएगी, एक तो काम आपके बिगड़ सकते हैं। सोच विचार करके निर्णय लेना है, जल्दीबाजी कदापि नहीं करना है। धनुराशि, धनुराशि के लिए ये खास परिवर्तन अष्टम भाव में आ रहा है। यहाँ पर पेट संबंधी दिक्कत, आंख की दिक्कत, पैसे का फंसना, ब्रेकअप की संभावना, पति पत्नी के बीच वैमनस्य की स्थिति बन सकती है। मकर राशि, आपके लिए बहुत अच्छा भी नहीं, बहुत बुरा नहीं। षष्ठेश और नवमेश होकर के आपके सप्तम भाव में आए हैं। दाम्पत्य जीवन में कुछ हस्तक्षेप आदि थोड़ा बहुत महसूस करेंगे, पार्टनरशिप कम टिक पाएगी, लेकिन फिर भी भाग्येश होकर के केंद्र में है, सब कुछ सामान्य चल जाएगा, बिगड़ेगा नहीं कुछ। कुंभ राशि, आपके लिए स्थिति यह छठे भाव में है, पंचमेश होकर के आए हैं।
और अष्टमेश होकर के आए हैं। स्थिति यहाँ पर मानसिक विकृति की है, डिप्रेशन में जा सकते हैं, निगेटिव एनर्जी का अटैक हो सकता है, कुछ निगेटिव थॉट्स आपके दिमाग में घर कर जाएंगे, निकलने में मुश्किल आएगी। खास तौर पे 15 साल से लेके 20-22 साल के बच्चों को बहुत सावधान रहना है, जो हमारे यूथ फ्रेंड्स हैं उनको बहुत सावधान रहना है। मीन राशि, मीन राशि के लिए ये स्थिति पंचम भाव में है। कोई नया प्रपोजल मिलेगा, पढ़ाई अच्छी करेंगे, रुके धन की प्राप्ति होगी, पैसा इस बीच जरूर आएगा। संतान के लिए स्त्रियों को सावधान रहना है, गर्भपात, मिसकैरेज आदि की संभावना बनती है। बुध की स्थिति को शुभ करने के लिए उपाय क्या करना है आपको, मैं आपको प्रयोग बता देता हूं। आपके लिए जो सबसे सकारात्मक प्रयोग रहेगा, यह खास परिवर्तन 2 अगस्त 2020 से 17 अगस्त 2020 तक जो ये परिवर्तन है, इसके लिए प्रयोग क्या करना अब मैं वो बता देता हूं। एक मिट्टी के दिए में साबुत उड़द रख करके, थोड़ा सा दही रख करके किसी पौधे के नीचे 5 दिन लगातार रख दीजिए, 2 अगस्त से 10 अगस्त तक, बस 7 अगस्त तक, माफ कीजिएगा, 5 दिन। वैसे 7 दिन 10 दिन रख दें तो सोने पे सुहागा, मिनिमम पाँच, पाँच का बंधन है। नॉनवेज नहीं खाना है, पत्थर सत्यानाश करते हैं। अगर किसी ने पन्ना वगैरह गलती से पहना है तो भैया प्लीज़ निकाल दीजिएगा, पत्थर सत्यानाश करते हैं। इस पर हमने 2 वीडियो अलग से बनाया है, बस यही डालिए, यूट्यूब पे सर्च करिए पत्थर सत्यानाश करते हैं, निकल आएगा आपके लिए। बस आज इतना ही, बाकी ग्रहों के परिवर्तन के साथ साथ हम आपके पास कार्यक्रम पहुंचाते रहेंगे। 2 जानकारियां दे देते हैं, आप हमसे गाजियाबाद कार्यालय में मुलाकात कर सकते हैं। गाजियाबाद कार्यालय आपके लिए सेवा में तत्पर है, प्रॉपर सैनिटाइजेशन के साथ, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ, और आप घर बैठे भी कुंडली दिखा सकते हैं। बस 2 उसके लिए शर्त है, हमारे जो नंबर चल रहे हैं आपके सामने उस पर आप कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। बहुत बहुत आपका शुक्रिया, थैंक यू सो मच आपके इस प्यार के लिए। हमें अनुमति दीजिएगा, आप अपनी मोहब्बत हमारे साथ बनाए रखिएगा। नमस्कार, श्री कृष्णा, जय श्री राधे।